अगर आप ड्राकुला की मूवी देखना पसंद करते हैं, तो रिनफील्ड आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस हो सकती है, जो क्लासिकल ड्राकुला वेंपायर मूवी से अलग है. फिल्म को डिरेक्टर क्रिस मैके ने डारेक्ट किया है, जिसमें मुक्य भूमी का निभाने वाले कलाकार हैं, निकलस केज और निकलस हाउल्ट. फिल्म की IMDb रेटिंग 6.4 है, जबकि इसको 57 परसेंट लोगों ने रॉटन टमाटोस भी पसंद किया था. So with all that said, चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज की इस एंटरेस्टिंग कहानी को. Hollywood Silver Screen Presenting Renfield Movie Start होती है एक सपोर्ट ग्रुप को दिखाते हुए, जहां पर बहुत सारे परिशान लोग अपनी प्रॉब्लम्स और अपने रिलेशन के बारे में बताते हैं, जिससे उन्हें उनकी प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूरने में मदद मिले. अभी उस जगा पर कुछ लोग अपनी प्रॉब्लम्स डिसकस कर रहे हैं, वहां पर एक आदमी बैठा हुआ है, जिसका नाम Renfield है, जो पहले एक Real Estate वकील हुआ करता था, उसके दिमाग में उसकी Past Life की यादे चल रही होती है, जिसमें वो Transylvania के एक आदमी को कुछ प्रॉप खूमते हैं और टाइम स्पेंड करते हैं, Renfield से खुशो कर, ड्रैकुला उसे अपनी पावर का कुछ हिस्सा दे देता है, और उसे अपना Assistant बना लिता है, ड्रैकुला की पावर से उसके जिंदेगी पूरी तरह बदल जाती है, वो हमेशा के लिए ड्रैकुला का Assistant बन जाता ह ड्रैकुला उसे जो भी कहता है, वो उसे करना पड़ता है, अब तो Renfield ही उसकी देख भाल का काम क्या करता था, ड्रैकुला की दी हुई पावर सिर्फ उसे एक अमर इंसान बनाये रखती थी, जैसे ड्रैकुला की पावर इंसानी खोन पीने के करन बढ़ती थी, वैसे ही Renfield को उसकी पावर्स कीड़े खाने से आती थी, एक दिन मौडन जमाने के टाइम में एक एक एक्जॉर्सिस्ट अपने कुछ ड्रैकुला हंटरों के साथ इस ड्रैकुला को खत्म करने आता है, वो सब मिलकर उसे एक चमतकारी सरकल में कैद कर देते हैं, साथ ही वो लोग Renfield को भी समझाते हैं कि उसकी लाइफ अभी भी बहुत बची हुई है, वो ड्रैकुला के चंगुल से निकल कर अपनी लाइफ एक नए तरीके से अभी भी जी सकता है, जिस पर ड्रैकुला Renfield को डराता है कि अगर इन लोगों ने मुझे मार दिया तो ये लोग तुमें भी कैद क इस कारण ड्रैकुला बूरी तरह से जुलस जाता है, ये देखकर Renfield उसे फिर से बचा लेता है, अब उसकी बॉड़ी का थोड़ा सा हिसाई बचता है, ड्रैकुला Renfield को उसे बचाने और पूरी तरह ठीक करने के लिए बोलता है, उसे ठीक करने के लिए Renfield उसे New Orleans City ले आता है, जहां दोनों को बहुत से हंटरों से बचते बचाते, 90-95 साल बीच जाते हैं, Renfield ड्रैकुला का कैदी बनकर उसके लिए इंसानों को लाता रहता है, ताकि वो इंसानों का खून पीकर फिर से ठीक हो जाए, और अपनी शक्तियों को वापस पा ले, प्रिजन टाइम में का हेड, Renfield से उसकी स्टोरी बताने को बोलता है, पर वो मना कर देता है, और उससे कहता है कि इन सब बातों को सुने से कुछ नहीं होगा, तब ही वहाँ पर एक लड़की जिसका नाम कैटलेन है, जो अपने बॉइफरेंट से बहुत परिशान थी, क्योंकि वो उससे बहुत परिशान करता था, इसलिए Renfield ड्रैकुला के लिए उसके बॉइफरेंट मिच को लेने चला जाता है, जो बहुत बुरा इंसान था, क्योंकि Renfield एक अच्छा आदमी है, वो नहीं चाहता है कि उसके कारण कोई अच्छा इंसान मरे, इसलिए वो ड्रैकुला के लिए हमेशा बुरे लोगों को ही लाता है, मिच एक छोटा मोटा क्रिमिनल है, जो किसी गैंकसर से ड्रक्स चुरा कर लाया है, रेनफील्ड वहाँ पहुँचकर उसके दो लोगों को मार कर मिच को पकड़ लेता है, लेकिन तभी वहाँ पर एक मोटा तगड़ा आदमी आ जाता है, और आते ही मिच को मार कर रेनफील्ड के पीट पर हमला कर देता है, जिससे वो घाया लोकर वहीं पर गिर जाता है, बॉड़ी में एनरजी लाने के लिए रेनफील्ड एक पड़े कीड़े को खा जाता है, और उस तगड़े आदमी के सिर पर मुक्का मार कर उसका सिर धड़ से अलग कर देता है, उसका सिर उस जगा से उड़ते हुए बाहर जाकर उसी गैंकसर की कार पर गिरता है, जिससे मिच ने ड्रक्स चुराय थे, इसी ने उस आदमी को मिच को मारने भेजा था, इसका नाम टेड़ी है, जो शेहर की सबसे बड़ी क्राइम फैमली का बेटा है, रेबेका उसे पहचान लिती है, जिससे उसका पीछा करती है, उनसे पीछा चुडाने के लिए टेड़ी उन पर ही ड्रक्स फिंग लगता है, जिससे एक पैकेट क्रिस के मुँपर ही फट जाता है, जिससे क्रिस को पता चल जाता है कि ये ड्रक्स है, जिस कारण रेबेका पकड़ कर गिरफतार कर लीती है। Renfield Mitch और उसके लोगों की बॉड़ी लेकर Dracula के पास आ जाता है, जो अभी भी ठीक नहीं हुआ है। Dracula उनके खून को चकता है, लेकिन उसे इसका स्वाथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, जिसको वो अभी अपनी लाइफ अच्छे से जी पाता, उस बात को सुनकर Dracula को गुस्सा आ जाता है, और वो उसका पेट काट देता है, जो उससे बोलता है कि मैं तुम्हारा बॉस हूँ, तुम्हें मेरा ख्याल रखना ही होगा, फिर वो अपने हाथ से खून निकाल कर उसके पेट पर डाल देता है, क्योंकि उसके खून में हीलिंग पावर्स हैं, जिससे रिनफिल्ड ठीक हो जाता है, अब उसके पास Dracula का order मानने के अलावा और कोई option नहीं था, उधर पुलिस स्टेशन में टेडी interrogation room में जोर-जोर से चिला रहा होता है, लेकिन इससे पहले वो उन्हें कुछ बता पाता, वहाँ पर उसका वकील आकर उसे छुड़ा ले जाता है, इससे Rebecca बहुत दुखी हो जाती है, क्योंकि इस गैंकसर ने उसके पापा को उनकी duty के दौरान मारा था, ओफिसर ब्राउनिंग उसे समझाते हैं कि वो उसके पापा जैसे नेडर है, लेकिन ये सब करके तुम अपने करियर को ही बरबात कर रही हो, बाहर वो अपनी भैन केट से मिलती है, जो अभी सही वक्त नहीं है, हम दोनों एक साथ मिलकर उससे अपना बदला पूरा करेंगे, लेकिन हमें थोड़ा प्रोफेशनल होकर काम करना होगा, हमें नयाये जरूर मिलेगा, टेड़ी अपने घर में अपनी माँ बैला से मिलने जाता है, जो उसे चिलाती है, कि उनके फैमली इस शहर की सबसे बड़ी क्राइम फैमली है, हमने एक बहुत बड़ा एमपाइर खड़ा किया है, हमारी फैमली का फ्यूचर अब तुम्हारे हातों में है, लेकिन तुम एक छोटी सी चीज भी नहीं समाल सकते, तुम फ्यूचर में रा वहां पर उनको एक खून से सना हुआ पैन मिलता है, जिससे रेनफील्ड ने मिच की लोगों को मारा था, उस पैन पर एक कैफे का नाम लिखा हुआ था, दोनों उस कैफे पर जाते हैं, उनके पीछे पीछे टेडी भी बेला के कहने पर वहां पहुंच जाता है, इस कैफे भाग नहीं पाता है, क्योंकि दूसरी तरफ से टेडी की लोग गन फायर करते हुए अंदर कैफे में गुश जाते हैं, भगदर के कारण रेनफील्ड का कीड़ा नीचे गिर जाता है, उस कैफे में आका टेडी रेबेका को पकड़ लेता है, और उससे उसके पापा के बार कुणाने लगती है, कि तुम मुझ पर गोली चला दो, मुझे तुम से डर नहीं लगता है, क्योंकि तुम्हें तो गन चलाना भी नहीं आता, तुम बाहर अपनी गाड़ी में बैठे रहते हो, और तुमारी लिए कोई और काम करता है, तुझ में दम है तो चला गोली, टेडी वहां से भाग जाता है, सबको ठोकने के बाद, रेनफील्ड रेवेका से टेडी के सामने, फुल कॉन्फिडेंस से खड़े होने पर उसकी तारीफ करता है, जिस पर रेवेका उसे उसकी और बाकी सब की जान मचाने के लिए थैंक्स बोलती है, और आसपास के लोग उसको ठैंक्स कहते हैं, जिससे सुनकर उसे काफी अच्छा लगता है, रेनफील्ड ड्रेकुला के पास खाली आज जाता है, ड्रेकुला अब थोड़ा भौट ठीक हो चुका था, जो उसे अपना प्लैन बताता है, कि वो अपनी शक्तिया वापस पाने के बाद इस दुनिय पर राज करेगा, वो सबका राजा बन जाएगा, और इंसानियत को खत्म करके गौड और इविल जैसी चीजों को मिटा देगा, इस दुनिया में सिर्फ उसी के फालोवर्स होंगे, जिनको वो आराम सिखाएगा, ड्रेकुला के इन बातों को सुनकर रेनफील्ड को बहुत बुरा लगता है, क्योंकि उसके अंदर अभी बी इंसानियत होती है, और वो इंसानियत को ऐसे ही खत्म होने नहीं दे सकता था, इसका सल्यूशन पाने के लिए, वो अपने ग्रुप के पास जाता है, जहां वो सबको अपने बारे में बताता है कि उसका एक बॉस है और वो ड्राकॉला के पास जाना छोड़ देता है और अपने लिए एक अपार्टमेंट खरीद कर उसको सजाता है वो खुद के लिए समय निकालता है और खुद के डेवलेप्मेंट बर फोकस करता है साथी वो अपना हुलिया भी ठीक कर लेता है ये सब काम करके वो रेवेका से पुलिस टेशन मिलने जाता है जिसको वो पसंद करने लगता है वो उसे फ्लावर्स भी देता है रेवेका को स्टेटमेंट देता है और वो कोट में टेडी के खिलाफ कवाही देने के लिए भी तैयार हो जाता है साथ ही में वो रवेका को मोटिवेट भी किया करता था और बात-बात पर उसकी तारीफ करता था जिसको सुनकर वो काफी खुश होती है इधर बेला कैफे के CCTV फुटेज में रेन्फील को सबको मारते हुए देखती है और टेडी को उसे ढूनकर मारने के लिए भेज देती है पुलिस टेशन में रेवेका अपनी बहन को वही पेन देती है जो उसको उस साइट से मिला था रेबेका बोलती है कि जाओ और इस पैन पर लगे खून का डियाइने मैच करो उधर टेडी अपने लोगों के साथ रेनफील को ढूलते हुए एक पुराने हॉस्पिटल पहुँच जाता है जो ड्रैकुला का बेस होता है टेडी को वहाँ पर बहुत सारी लाशे पड़ी मिलती है जिन्हें देखकर वो अपने साथियों को बेला को कॉल करने को बोलता है पर वहाँ पर ड्रैकुला आ जाता है जो उसके गुंडों को मारने के बाद उसका गला पकड़ लेता है जहां पर वो उसके सभी लोगों को खत्म कर देता है और लास्ट में टेडी के पास आता है इस पर टेडी उसे रेनफील्ड की फोटो दिखा कर उससे उसके बारे में इतना सुनते ही वो गुसे में चमिगादर बनकर रेनफील्ड से मिलने पहुँच जाता है अब वो ठीक हो चुका था क्यूंकि उसने टेडी के लोगों को मारा था और उनका खुन पी लिया था ड्रैकुला रेनफील्ड से मिलने उसके अपाटमेंट में चला जाता है और उ सुनकर ड्रैकुला गुस्से में उसकी बेज़ती करने लगता है कि तुम यहां खड़े हो तो सिर्फ मेरी शक्तियों के कारण और तुम्हारी वजह से मुझे बहुत कुछ सेहना पड़ रहा है क्योंकि तुम जैसे अपने बीवी और बच्चों को छोड़ कर चले गए थे वै सब सुनकर ड्रैकुला हसता है और उस किताब को लेकर उसके पीछे देखता है उसमें लाइव स्प्रिंग चर्च का नाम लिखा हुआ था जहां पर सपोर्ट ग्रूप बैठता है इतना देखते ही ड्रैकुला वहां से चर्च के लिए निकल जाता है इधर रेबेका मिच की गर्फरेंड कैटलीन से मिलने उसके घर जाती है जहां उसे भी लाइव स्प्रिंग चर्च के बारे में बता चलता है चर्च में पहुँचकर रेनफील्ड ग्रूप की लोगों को यहां से निकल जाने को बोलता है पर तब ही वहां पर ड्रैकुला पहुँच जाता है और उ होका दिया है अब देखो मैं तुम्हारे करीबी और अच्छे इनसानों का क्या हाल करता हूँ मैं उनको तुमसे च्छीन लूँगा तब ही वहां पर रेवेका आ जाती है और इतनी सारी लाशों को देखकर रेवेका ना चाते हुए भी रेनफील्ड को अरेस्ट कर लेती है बाहर निकलते ही उनको पुलिस वाले घेर लेते हैं जिनमें बैला भी होती है जो उससे रेनफील्ड को उसके हवाले करने को बोलती है उसका आफिसर ब्राउनिंग भी रेनफील्ड के बदले उसे उसका प्रमोशन defin करता है इस से वो समझ जाती है कि अब सारे पुलिस वा तो वो खुद को Renfield के अपार्टमेंट में पाती है उसे एक गोली भी लगी थी जहांपर वो उसे अपने बारे में बताता है और उसे Dracula के बारे में information देता है लेकिन वो इन बातों पर यकीन नहीं करती है तब ही उसे Kate का call आता है और वो उसे बताती है कि वो DNA Renfield का है उसका DNA दुनिया के अलग-अलग केसिस से connected है और अगर ये एक ही आत्मी है तो ये लगबख 70-80 साल का होगा मतलब कि ये एक serial killer है इससे Rebecca समझ जाती है कि ये killer Renfield ही है मतलब वो अमर है Rebecca Kate को एक कैफे में मिलने को बलाती है जब वो दुनों वहाँ से निकल रहे होते हैं तब ही उनको ढूंडते हुए पुलिस वाले भी वहाँ पहुँच जाते है उनको देखकर Renfield Rebecca से एक कीड़े को ढूंडने को कहता है क्योंकि उसे कीड़े खाने से ही powers मिलती है उसे कीड़ा मिल भी जाता है जिसे खाते ही वो उनसे एक सूपरमान की तरह लड़ने लगता है यहाँ पर काफी भहेंकर और खून खराबे वाली फाइट हो जाती है Renfield उन लोगों के हाथ निकालते हुए उन्हें बड़ी बीरहमी से मारे जा रहा था और इतना सब देखकर अब Rebecca को Renfield की बात पर विश्वास हो चुका था दूसरी तरफ Dracula टेडी से मिलता है और उससे कहता है कि क्या तो मुझे कुछ लोग दिलवा सकते हो क्योंकि मुझे इस दुनिया पर राज करने के लिए मुर्दों की फौच खड़ी करनी होगी जिस पर टेडी उसे बेला से मिलवा देता है उदर बेला के पास ऑफिसर ब्राउनी उसका साथ छोड़कर जाने लगता है क्योंकि उसे उनकी हार दिख रही थी लेकिन उसके जाते ही उसका काटा हुआ सिर उड़ते हुए बेला के पास आकर गिरता है वहाँ पर टड़ी ड्रैकुला को लेकर आता है उसे देखकर बेला बहुत खुश हो जाती है इदर रेनफील्ड और रिवेका दोनों एक जगा पर बैटकर बात कर रहे होते हैं जहां पर रेनफील्ड उसे अपने बारे में सब कुछ बता देता है वो कहता है कि उसे अपने फामले बहुत प्यारी थी उसने कुछ गलतिया करी और उसकी वजह से उसके साथ काफी कुछ बुरा हुआ जिससे उसके फामले उससे दूर हो गई उसे इस बात का पच्चतावा होता है वो पूरी तरह ड्रैकुला पर भी ब्लेम नहीं कर सकता है क्योंकि इसमें उसका कुछ भी हाथ नहीं था जिसके बाद वो उसे ड्रैकुला के बारे में बताता है कि ड्रैकुला लोगों के सपनों को उनके खिलाफ इस्तिमाल करना जानता है अब रेबेगा के पास बेला का फून आता है और वो उसे बताती है कि उसने केट को केड़नाप करके रखा हुआ है वो बूलती है कि अगर तुम केट को छोडाना चाती हो तो रेनफील को लेकर यहाँ पर जल्दी आओ उधर ड्रेकुला भी रेनफील को बुलाने लगता है इसलिए रेनफील्ड कुछ कीड़ो को लेकर रेबेका के साथ उसके पास पहूँच जाता है वहाँ पहुंचकर रेनफील देखता है कि ड्रैकुला ने टेडी को अपनी कुछ पावर्स देकर उसे अपना नया असिस्टेंट बना लिया है उसी समय उसके गुंडे रेनफील पर हमला कर देते हैं उनको मारने के बाद रेनफील टेडी से लड़ने उसके पास चला जाता है दूसरी और रेवेका बेला से अपनी बहन का पूछती है उसी समय वहाँ की खिड़किया बंद हो जाती है और वहाँ ड्रैकुला आ जाता है टेडी ड्रैकुला की पावर स्पाकर रेनफील को धोनी लगता है जिससे रेनफील उससे कहता है कि ये शक्तिया एक श्राप है तब ही ड्रैकुला रेवेका से कहता है कि मैं तुम्हें नयाय दिलाने में तुमारी मदद कर सकता हूँ और तुम्हारी बेहन को भी ठीक कर सकता हूँ तबी वहाँ पर एक स्ट्रेचर पर लेटे हुए कीट आती है जो मर चुकी थी और उससे कहता है कि तुम मेरे साथ मिल जाओ जिससे मैं मेरे खून से तुम्हारी बेहन को बचा लूँगा उधर लड़ाई में टेडी रेंफील्ड को हरा रहा होता है कि तबी उसे एक कीड़ा मिलता है जिससे खाकर वो एक किक में टेडी को मार डालता है जिसके बाद वो अंदर चला जाता है जो अंदर आते ही रिबेका को कहता है कि ये एक चाल है जिससे देखकर ड्रैकुला हस पड़ता है लेकिन तभी रेवेका एक बटन दबाती है जिससे खिरिक्या खोल जाती है और सनलाइट अंदर आ जाती है उससे ड्रैकुला जलने लगता है और खुद को बचाने के लिए वो चमकादर बन जाता है जो भागते प्रोटेक्शन सरकल में फसा देती है जिससे वो दोनों उसे घेर के अंदर ही अंदर पीट पीट कर माड़ डालते हैं रेनफील्ड ने ड्रैकुला का हीलिंग बलड अपने पास रख लिया होता है दोनों उसके लाश के तुकडों को कनक्रीट में मिला कर जमाते हैं और उसको नाली में बहा देते हैं जिससे ड्रैकुला वही पर मारा जाता है सब को खत्म करने के बाद रेबेका बला को अरेस्ट करके जेल भीज देती है और ड्रैकुला के खून से केट को भी ठीक कर लिती है वो उसे गले लगाती है क्योंकि उन दोनों ने अपने बाप की मौत का बदला ले लिया था मूवी के एंड में रेनफील्ड ने ड्रैकुला के खून का इस्तिमाल करके सपोर्ट ग्रुप के सारे लोगों को फिर से जिन्दा कर लिया होता है क्योंकि उनके बिना उसकी लाइफ अधूरी है रेबेका और रेनफील्ड अभी भी अच्छे दोस्त हैं अब रेनफील्ड यहां पर अभी भी नोटिस करने वाली है कि क्या ड्रैकुला सच में इतनी आसानी से मारा गया वेल इसका आंसर शायद अभी हमें ना मिले लेकिन इसी होप में आज की इस वीडियो को हम यही पर खत्म करते हैं तो फिलहाल तो आज की वीडियो में बस इतना ही लेकिन हम फि इंट्रिस्टिंग कहानी के साथ पर तब तक के लिए धन्यवाद